नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ashish shukla और आप देख रहे हैं Deep Knowledge. Ramana महर्षि ये शब्द कहा करते थे drishta को देखने का, कि जो देख रहा है उसको कैसे देखें। जब drishta को देखेंगे हम तब अपने स्वरूप के पास पहुंच जाएंगे। तो आपने पूछा है कि ये इस drishta को हम कैसे देखें। शब्द सच्चाई नहीं होते और शब्दों में सच्चाई के लिए केवल इंगित होता है, इशारा होता है, लेकिन शब्द अपने आप में एक ऐसी इमेज बनाते हैं, एक ऐसी परछाई बनाते हैं कि हम उसी परछाई से अंदाजे लगाने की कोशिश करते हैं। जब हम कहते हैं drishta को कैसे देखें, तो drishta मतलब हमारे मन में, थोड़ा सा अपनी मन के अंदर में अभी तुरंत झांक के देखिए, जब drishta बोला जा रहा है तो क्या समझ में आ रहा है, क्या महसूस हो रहा है, किस चीज़ के बारे में आप इमेजिन कर रहे हैं। कोई एंटिटी, कोई पर्सनालिटी, कोई लाइट या कोई ऋषि या कोई ऐसा बहुत डिवाइन बीइंग कि उसको देख लिया तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। drishta को कैसे देखें? drishta मतलब कोई ईश्वर, कोई गॉड, कोई ऐसा चीज़ जिसके साथ हम बात कर सकते हो। ये सारी की सारी इमेजिनेशन, ये सारी कल्पनाएं आती हैं जब हम drishta शब्द को पकड़ते हैं। ये शब्द हमको हेल्प करते हैं अपने माइंड को स्टेबल रखने के लिए, ना कि सच्चाई बताने के लिए। जब मैं अपने मन में अपनी drishta को देखना चाहता हूँ तो क्या मैं कुछ एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ? थोड़ा सा अभी मुझे देखना होगा अपने आप से। अभी मैं बैठा हूँ और अपने आप को अभी पूछ रहा हूँ कि मुझे drishta को देखना है, तो क्या देखना चाहता हूँ मैं, किस चीज़ को एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ। कोई ज़रूर काल्पनिक चीज़ है जिसको मैं एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ, इसीलिए drishta का एक्सपीरियंस मुझे नहीं आ रहा है। Because अगर सचमुच में मेरे मन में इंटेंसिटी है drishta को एक्सपीरियंस करने की, drishta को जानने की, drishta का अनुभव करने की, तो मैं उस दिशा में क्यों नहीं अग्रसर कर पा रहा हूँ? मैं किस दिशा में जा रहा हूँ जब मैं drishta को देखने की कोशिश करता हूँ? वो पुश, वो मूवमेंट मेरे माइंड का कहाँ से कहाँ जा रहा है जब मैं drishta को देखने की कोशिश कर रहा हूँ। अंदर में जो कुछ करने की, कुछ पाने की, कुछ एक्सपीरियंस करने की जो कंपन होती है, जो वाइब्रेशन होती है, वही देखना है। उसको ख़त्म नहीं करना है, उसको देखना है। उसको देख लेंगे तो क्या वो ख़त्म हो जाएगा?
कहते हैं लोग ख़त्म हो जाता है, कुछ लोगों के लिए कुछ दिनों में ख़त्म होता है, कुछ लोगों के लिए कुछ जन्मों में, कुछ लोगों के लिए हज़ारों जन्मों में। लेकिन ख़त्म होने का जो आइडिया है उससे बचिए। जब हम drishta को जानना चाहते हैं तो उसकी क्वालिटीज़ के बारे में और समझने की कोशिश करिए। फ़िलहाल तो drishta आपके पास नहीं है, कम से कम वो काल्पनिक drishta नहीं है आपके पास जिसको आप खोज रहे हैं। एक drishta है और उसके रूबरू आप आ सकते हैं, लेकिन उसको कभी आप देख नहीं सकते। चीज़ों को देख सकते हैं उसके कंपैरिजन में। आपने कभी देखा है किसी कमरे में एक रोशनी की धार आती है, आसपास सब जगह अंधेरा हो और बीच में से एक पतली सी झरोखे में से, एक छोटे सी खिड़की में से एक लाइट आती हो, सनलाइट आती हो। तो उस सनलाइट में जो मिट्टी के कण होते हैं, हल्के छोटे छोटे कण होते हैं, वो कैसे कैसे उजाले होकर के दिखाई देते हैं, लेकिन वही कण बाकी कमरे में बाकी दिन नहीं दिखाई देते। तो जो सूरज की रोशनी है वो जब इन कणों पे पड़ती है तो वो रोशनी चमक जाती है। ना तो वो रोशनी है, ना ही तो ये बिजली के कण है। इन दोनों का मिलन से हमको वो कण दिखाई देते हैं। इसको हम लोगों को फिज़िक्स के एग्ज़ाम में दिखाया जाता था, मॉलिक्यूल्स का एग्जाम्पल देने के लिए लोग दिखाते थे। ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स एयर पार्टिकल्स में होते हैं। हमारे माइंड में जब भी कोई थॉट चलता है, जब भी कोई एक्सपीरियंस चलता है, जब भी कोई इमोशन चलता है, तो वो हमारा drishta की लाइट इस बॉडी के ऊपर गिरती है और इस बॉडी के एक्सपीरियंसेस के ऊपर गिरती है और उसके बाद वो थॉट और वो इमोशन निकल के आता है। बिना drishta के और बिना इमोशन के ये दोनों हमको एक्सपीरियंस नहीं होता। लेकिन हम चाहते हैं कि drishta को उसके प्योर फॉर्म में जान सके, ऐसे फॉर्म में जहाँ पर कोई डिस्टर्बेंस ना हो, हम ना हो, हमारी मिजरीज ना हो। अगर हम सीरियसली इसको जानना चाहते हैं तो जब भी 5 मिनट के लिए, 2 मिनट के लिए आसपास की जो भी सेंसेशंस आ रही हों उसको उसी के साथ रहे। विचारों के ट्रांसफॉर्मेशन से पहले उसको पकड़ने की कोशिश करें, खेलें इसके साथ। अभी आजकल हम लोग ज़ेनोगा meditation प्रोग्राम में ढेर सारे एक्सपेरिमेंट्स बता रहे हैं meditation के। उसमें से एक एक्सपेरिमेंट है कि जब भी कोई एक्सपीरियंस आ रहा है तो उसके साथ बहे ना, उसके साथ वहीं रहे।
शिफ्ट होता है एक छोटा सा। जब आप खेलते हैं ना, तो आपका माइंड उस खेल का मालिक बनना शुरू हो जाता है। छोटा बच्चा हो चाहे बड़ा आदमी हो, किसी भी खेल को खेलते खेलते उसको आ जाता है। मुझे याद है बचपन में एक वीडियो गेम मेरे पिताजी लाए थे, तो मैं कम से कम 2-3 महीने उसको खेलता रहा, लेकिन एक भी बार जीत नहीं पाया। उसके बाद मेरे घर में मेरे चाचा थे, वो भी मुझसे 8-10 साल बड़े थे, वो भी स्कूल जाया करते थे, कॉलेज जाया करते थे, मैं स्कूल जाया करता था। तो वो अपना खाली होकर के 2-3 दिन तक जुटे रहे उसमें और वो जीत गए उस गेम में। मुझे भी बड़ी वो हुई कि यार मुझे भी खेलना है, मुझे भी जीतना है। तो उन्होंने मुझे ट्रिक बताया कि कैसे कौन कौन से बटन उन्होंने किस तरीके से दबाया कि वो जीत गए। उसके बाद मज़ा नहीं आया कभी खेलने का। फिर जीत जाते तो फिर क्या फ़ायदा खेलने का, हारने में खेलने का मज़ा है। तो इस माइंड के साथ जब भी आप drishta का एक्सपीरियंस चाहते हैं और जब भी आप drishta के एक्सपीरियंस के साथ meditation करना चाहते हैं, तो एक गेम का एटीट्यूड होना चाहिए, एक प्ले का एटीट्यूड होना चाहिए, किसी रिजल्ट को पाने का एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। Because result हम जानते नहीं है, drishta का एक्सपीरियंस कैसा होता है हमको कतई नहीं पता। ये कम्प्लीटली अननोन है drishta का एक्सपीरियंस। ये जो रोशनी की बात करते हैं, जो लोग परम शांति की बात करते हैं, जो लोग भक्ति की बात करते हैं, ये सब की सब हमारे लिए केवल बातें हैं। अगर हम उसको सुन करके, उसको विश्वास करके हम उसी रास्ते पे चलते हैं कि हमको भी वैसे ही परम शांति, उसमें हमको वैसा परम भक्ति या हमको वैसे ही लाइट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो हम अपने मैप से, अपने डायरेक्शन से भटक जाएंगे। हमारा एक्सपीरियंस यहीं आएगा, इसी मोमेंट पे आएगा। लेकिन उसके लिए इम्प्योरिटीज़ को डिसॉल्व करना होगा। इम्प्योरिटीज़ मतलब हमारे आसपास के लोगों के साथ जो हमारा बहुत स्ट्रॉन्ग संबंध बना है, उसमें हम कुछ चीज़ों के साथ बहुत स्ट्रांगली अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं, उसको ढीला होना होगा। लेकिन ये संबंध को हम बिना उसके अंदर में घुसे हुए इमोशंस को बिना झेले हुए और बिना उस झेले हुए इमोशंस को ऑब्जर्व किए हुए, बिना उसको देखे हुए हम उससे फ्री नहीं हो सकते। अगर मुझे अपनी वाइफ के साथ बहुत अटैचमेंट है, अपने बच्चे के साथ बहुत अटैचमेंट है, तो फ़िलहाल इस कमरे में बैठ कर के मैं उस अटैचमेंट को ख़त्म नहीं कर सकता। वो कब ख़त्म होगा? जब वो अटैचमेंट का दर्दनाक एक्सपीरियंस मुझे आएगा। नॉर्मली नहीं आएगा। नॉर्मली जब हम एंजॉय कर रहे हैं, मूवीज़ देख रहे हैं, खेल कूद रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, तो वो अटैचमेंट अच्छा लगता है, वो यूज़फुल होता है। लेकिन यही कुछ दिन बाद, कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद एक बहुत ही दर्दनाक एक्सपीरियंस से गुजरेगा। जब हम में से किसी भी एक की डेथ होगी या बीमार होगा, तो उस कंडीशन में जो मेरा एक स्ट्रॉन्ग जुड़ाव है मेरे आसपास के लोगों के साथ, परिस्थितियों के साथ, उसका तनाव एक्सपीरियंस होगा हमको, वो दुख के फॉर्म में एक्सपीरियंस होगा। और वो मोमेंट है जब आपको अपने drishta को देखना होगा। drishta मतलब उस एक्सपीरियंस को, अपने पेन को देखना होगा।
आज एक औरत आई थी, उसके गर्भ में 8 महीने का बच्चा था। रोज़ ही ढेर सारे मरीज़ आते हैं। तो जब मैं उसको देख रहा था तो हमारे यहाँ एक और बच्ची थी, उसके पति से उसकी लड़ाई हुई रिसेंटली। मैंने पूछा क्या हुआ, तो बोलती है सर मैं क्या बताऊँ, मेरे पति चाहते हैं कि हमको एक और बच्चा हो जाए, 2 या 3 बच्चे हो जाएं। उसके पास फिलहाल एक बच्चा है, 2 बच्चा चाहते थे। उसके पति से लड़ाई हो गई, उसके पति ने उसको मारा, उसके हाथ में चोट लग गई, फ्रैक्चर हो गया इनफैक्ट उसका हाथ। तो उस आदमी का जिसका ये बहुत स्ट्रॉन्ग इंक्लिनेशन है कि मुझे परिवार चाहिए, मुझे बच्चा चाहिए, उसको बिल्कुल आइडिया नहीं है कि इन सब चीज़ों से कितना ज़्यादा टॉर्चर होने वाला है। कभी उसने विचार ही नहीं किया। मैं जब उस पेशेंट को देख रहा था, उसके पेट में जो बच्चा था, मैं अल्ट्रासाउंड कर रहा था, तो मुझे 9 महीने बाद जो उसको बच्चा निकल के आने वाला है उसका दर्द दिखाई दे रहा था। कल को जब वो बच्चा बड़ा हो जाएगा और वो माँ जब बूढ़ी हो जाएगी तो उसके परिवार में जो भी चीज़ें होंगी, दुख तकलीफ़ और खुशी, बट दुख तकलीफ़ ज़्यादा होता है LIFE में, और उसके बाद अल्टीमेटली जो मिजरी और पेन और उसके बाद जो डेथ होगा वो मुझे दिखाई दे रहा था। तो जब हमारी LIFE में जिन जिन चीज़ों के साथ हमने अपने आप को जोड़ रखा है, जब तक वो ढीला नहीं होगा तब तक हमारा drishta के पास हमारा खिसकना, हमारा स्लिप होना नहीं हो पाएगा। अभी हम बहुत जगहों पर इन्वेस्टेड हैं, ये इन्वेस्टमेंट तो पता भी नहीं चलता हम कहाँ कहाँ पर अपने आप को यूज़ कर रहे हैं। जहाँ जहाँ पर भी आप जिस जिस बंदे के साथ भी इमोशनली अटैच्ड हैं उसको खोजना होगा आपको, और उस अटैचमेंट से निकलने वाले टॉर्चर को देखना होगा, एक्सपीरियंस करना होगा, और अपने आप को बताना होगा कि देखो आशीष, ये अटैचमेंट था और इसके रिजल्ट में ये तुम्हारा उसका हश्र था। तब भी drishta का प्योर एक्सपीरियंस नहीं आता। drishta का प्योर एक्सपीरियंस तब आता है जब हमारे सारे के सारे इस दुनिया से रिलेशन में जो हमारे इमोशंस हैं, इंटेंस इमोशंस हैं, चाहे दुख के, चाहे अटैचमेंट के, चाहे खुशी के, जो इस दुनिया से मिलते हैं, जो फिजिकल वर्ल्ड से मिलते हैं, जिसके पीछे हम भाग रहे हैं, फिलहाल हमारे लिए यही गॉड है। आज इंसान के लिए उसका नाम, उसका पैसा, उसका परिवार, यही एक तरह से भगवान है। तभी तो उसके पीछे भागता है, और खाली भागता ही नहीं, उसको पा जाता है। हम जिस चीज़ को बहुत वैल्यू देते हैं उसको हम पा जाते हैं। drishta हमने सुना है, Ramana महर्षि कह रहे हैं, हम चाहते भी हैं, लेकिन हमारा 24 घंटे में से कितना घंटा हम कहाँ कहाँ लगाते हैं, इस चीज़ को जब तक नहीं देख पाएंगे, और उन चीज़ों को जिसमें हम अपना टाइम स्पेंड कर रहे हैं उसकी फ्यूटिलिटी को जब तक नहीं देख पाएंगे, उसकी यूजलेसनेस को नहीं देख पाएंगे, तब तक drishta की तरफ खिसकना फिसलना नहीं हो पाए। जानबूझ के बोल रहा हूँ खिसकना फिसलना, because जैसे ही ये चीज़ों से, लोगों से, परिस्थितियों से हमारा इमोशनल गांठ ढीली हो जाती है तो हम नेचुरली स्लिप होते जाते हैं अपनी तरफ, अपनी दृष्टा की तरफ। वो दिखाता है सब कुछ, लेकिन हम देखना नहीं चाहते। हम शराब के नशे में या किसी और चीज़ के नशे में अपने दुखों को भूलना चाहते हैं। दुख हमारे टीचर्स हैं। जब दुख के ऊपर हमारी ऑब्जर्वेशन की लाइट पड़ेगी तब वो हमको फेंकेगी दृष्टा की तरफ, क्योंकि दृष्टा इस डेथ और LIFE के बियॉन्ड है। दृष्टा इस दुनिया के सारे प्लेजर्स और पेन के बियॉन्ड है। लेकिन हमारा माइंड और हमारी बॉडी फ़िलहाल चाहता है, प्लेजर चाहता है, ढेर सारे सेटिस्फैक्शंस चाहता है जो इस पांचों सेंसेस से मिलते हैं, और साथ ही साथ उसको पेन भी एक्सपीरियंस करना पड़ता है। हम इस दाव के साथ, इस हिसाब किताब, इस बिजनेस के साथ बहुत दिक्कत नहीं है हमें। अगर खुशी मिलती है और साथ में थोड़ा बहुत दुख मिलता है तो हम झेलने को तैयार हैं। लेकिन ये गेम हमको समझ में नहीं आता कि ये थोड़ी सी खुशी और थोड़ा सा दुख नहीं है, ये एक अनएंडिंग मिजरी है। इसके जो अनएंड है, जिसका कोई अंतहीन मिजरी है, जो उसका अंतहीन जब दिखाई देगा, देखा है कभी कभी शरीर में जब बहुत दर्द और बहुत तकलीफ होती है तो मन करता है वो शरीर का अंग काट के फेंक दो। कभी पेट में दर्द हो या सर में दर्द हो या उंगली कट जाए या फोड़ा हो जाए या कोई भी ऐसी दर्द जो शरीर की है, जब वो होता है तो लगता है पूरा का पूरा वो ऑर्गन ही काट के फेंक दो। LIFE भी ऐसे ही दर्द और तकलीफ और बीमारी की बनी हुई है। ये जो दृष्टा आप जिसकी बात कर रहे हैं वो आपके पेन को देखने से मिलेगा। जब ये पेन जो जो चीज़ें आपको दे रही हैं, जब उनसे आपका छुटकारा होगा तब आपकी LIFE में से पेन कम होगा। फिर आपका टाइम स्पेंड होगा समझने में अपने थॉट्स को, अपने एक्शंस को, because आपको पता नहीं है कि आपके थॉट्स और आपके एक्शंस ही असल में बहुत ज़्यादा बड़े पेनफुल एक्शंस हैं। एक सिंपल सा थॉट कि मैं अपनी वाइफ को पसंद करता हूँ, या ये आदमी ने मेरा ये बुरा क्यों किया, ऐसे सिंपल सिंपल से थॉट्स असल में बहुत ज़्यादा पेनफुल थॉट्स हैं ये। लेकिन उसका पेन तभी हमको एहसास हो पाएगा जब हमारे पास टाइम होगा, हमारे LIFE में चीज़ों से, लोगों से जब हम फ्री होंगे तब। दौड़ना नहीं है, बैठना है, ऑब्जर्व करना है, देखना है कि कौन कौन सी चीज़ मेरी LIFE में क्या क्या लेकर आई और कहाँ कहाँ पर मैं इग्नोरेंट था। ये शब्द को लिख लीजिए, इग्नोरेंट। बहुत यूनिक टर्म है ये। इग्नोरेंट मतलब होता है अज्ञान।
और अज्ञान कोई स्पेसिफिक चीज़ का नहीं होता, हर वो चीज़ जो हमको नहीं पता वो अज्ञान है। मैं जा रहा हूँ सीधे रास्ते पे और फिर वहाँ से सामने से एक दूसरी गाड़ी आ जाती है, मैं देख नहीं पाता हूँ और मान लीजिए उस गाड़ी ने मुझे टक्कर मार दी और मेरा एक्सीडेंट हो गया। अब दोबारा जब उस मोड़ पे पहुँचूँगा तो मैं अपनी बाइक को या अपनी कार को रोकूँगा और आसपास देखूँगा कि कहीं कोई गाड़ी तो नहीं आ रही। इसको ब्लाइंड एंड बोलते हैं। जब देखेंगे और गाड़ी नहीं आ रही तो आप जाएंगे, तो आपका एक अज्ञान कम हो गया। हो सकता है मैं किसी एक अफेयर में घुस गया, बहुत मज़ा आया, लेकिन अल्टीमेटली उस अफेयर की वजह से मेरी LIFE में बहुत बड़ा एक सर्कल चला सालों का, उसमें 10 साल का, 15 साल का या 5 साल का। अब दोबारा जब मैं उसको ऑब्जर्व करूँगा और दोबारा इस तरह की इंसिडेंसेस होंगी, because हमारी टेंडेंसी बन चुकी है, एक बार हम एक्सपीरियंस को कर लेते हैं उसके बाद वैसे एक्सपीरियंस दोबारा हम करने की हमारे अंदर में हैबिचुअल टेंडेंसी बनती है। जब उसको दोबारा ऐसी कंडीशन आने वाली होगी तब हम चौकन्ने हो जाएंगे, क्योंकि अब हम इग्नोरेंट नहीं हैं उस कंडीशन के बारे में। यही हाल होता है जब हम रुपए पैसे और नाम के चक्कर में पड़ते हैं और हम उसको पाते हैं, लेकिन जब हम उसको पाने के बाद जब उसको ऑब्जर्व करते हैं कि इसकी वजह से मैं एक बड़े से वर्ल्ड पूल में, बड़े से भवंडर में घुस गया था, और उस पूरे भवंडर को जब देखते हैं कि ये उसकी शुरुआत थी और यही उसका दरवाज़ा था जिसकी वजह से मैं अंदर घुसा था, तब आप उस नाम के भवंडर से, उस प्यार के भवंडर से, उस पैसे के भवंडर से फ्री होते हैं। ऐसे ही ढेर सारे ब्लाइंड स्पॉट्स हैं हमारी LIFE के, वही हमारे दरवाजे हैं drishta को देखने के। drishta मतलब देखना। जो जो एक्सीडेंट्स आपकी LIFE में हुए हैं उनके स्पॉट्स को देखना, और उनसे जब अपने आप को खाली कर लेंगे तब आप स्लिप होते जाएंगे। एक बहुत स्ट्रांग फोर्स है जो हमको अपने पास खींचती है, drishta के पास खींचती है, लेकिन वो तब होता है जब हम अपने सेंसेस की पकड़ से फ्री होते हैं। और सेंसेस की पकड़ से फ्री कैसे होते हैं? इनके क्रिएट किए गए मिजरीज को देख करके, किस तरह से हमारी आँख ने, हमारे कान ने, हमारे सेक्सुअल ऑर्गन्स ने हमको कहाँ कहाँ पर फंसाया था, उसको देख करके फिर दोबारा उस गलती को बहुत ध्यान से चौकन्ना होकर के अवॉइड कर पाना। मेरे पास एक लास्ट में एक छोटी सी बात और बोल दूँ। एक पेशेंट आया था कुछ साल पहले, शुरू शुरू की बात है, तो उसको पेट में राइट साइड में दर्द हो रहा था। मुझे लगा उसको स्टोन होगा। मैंने देखा किडनी नॉर्मल थी, स्टोन नहीं था, लेकिन वो करा रहा था दर्द के मारे। मैं सोच रहा था, मैं गेस नहीं कर पा रहा था क्या था। अल्टीमेटली मैंने लिख दिया रिपोर्ट के लगता है स्टोन है। पेशेंट डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसको जांच किया, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड सर्जन थे हमारे लखीमपुर के। फिर उन्होंने मुझे फ़ोन करके बुलाया, ऑपरेशन थिएटर में बुलाया। फिर ओटी में खोल करके मुझे उसका अपेंडिक्स दिखाया। अपेंडिक्स एकदम सूजा हुआ था। अपेंडिक्स नीचे होता है, जहाँ हमारी कमर होती है उसके और नाभि के बीच में होता है। पढ़ा था कॉलेज में, लेकिन उस दिन के बाद से मैंने कभी किसी भी पेशेंट का अपेंडिक्स मिस नहीं किया। तो आपको देखना होगा अपनी LIFE में सुबह से लेकर शाम तक, उसको भागने की कोशिश मत करिए, उसको अवॉइड करने की कोशिश मत करिए। जो जो आपकी कंडीशन है, आपकी पारिवारिक कंडीशन, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन, आपकी सोशल कंडीशन, जो जो चीज़ें आपको मिजरी क्रिएट करती हैं सुबह से लेकर शाम तक, उनको पकड़ करके उनको लिखिए, उनको ऑब्जर्व करिए और उनको समझने की कोशिश करिए। बस किसी और चीज़ के चक्कर में मत पड़िए कि मुझे कोई मिस्टिकल एक्सपीरियंस आ जाए, मुझे दृष्टि का एक्सपीरियंस आ जाए। जैसे ही आप इन चीज़ों को देखेंगे आप इनसे खाली होना शुरू हो जाएंगे और तब आप जाएंगे अपने सेल्फ के पास, अपनी तरफ। जैसे Ramana महर्षि जैसे लोग गए, उनको कोई भी सोशल बाउंडेशन पकड़ नहीं पाई। ये महान लोग नहीं थे, ये बहुत ऑब्जर्वेंट लोग थे। ऑब्जर्वेंट मतलब किस चीज़ के ऑब्जर्वेंट? आसपास की दुनिया के, अपने परिवार, अपने घर, अपने सोसाइटी को देख करके उसमें उसको अवॉइड कर पाना। एक जन्म का खेल नहीं है ये, पिछले कई जन्मों से तैयारी कर रहे थे Ramana महर्षि। Ramana महर्षि तो उसकी आखिरी जन्म में थे, इसके पहले तो आप और हमारी तरह ही थे ये। तो use your normal day to day life, day to day financial, social, relationship, money, every aspect of your life to loosen your attachments. Thank you. आपने WBX join नहीं किया है तो बहुत जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, because उसमें हम लोग इंडियन स्टार्टअप्स के लिए बहुत ही ढेर सारी और बहुत ही रेलेवेंट वीडियोस लेकर आने वाले हैं कि किस तरह से बहुत ढेर सारी फंडिंग मिलती है कंपनीज़ को और किस तरह से इंडियन कंपनीज़ की मार्केट ग्रो हुई और फ्यूचर क्या है इंडियन कंपनीज़ का। इसलिए मेरा आपको इनविटेशन है कि जो लोग भी स्टार्टअप्स में और वेंचर्स में, बिजनेस में इंटरेस्टेड हैं, WBX को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लें। अगर आपको ये मन में उठता है कि क्या पास्ट LIFE होते हैं, क्या सोल्स होते हैं, मरने के बाद सोल्स का क्या होता है, क्या हम उनसे बात कर सकते हैं, क्या हम अपने पास्ट LIFE को देख सकते हैं, इस तरह के ढेर सारे सवाल अगर आपके मन में चलते हैं तो पास्ट LIFE रियलिटी PLR ये आपको ब्लो कर देगा, आपके सारे आइडियाज़ को चेंज करके हमेशा हमेशा के लिए आपको एक नई क्लैरिटी देगा पास्ट LIFE के बारे में और सोल्स के बारे में। छोटे छोटे डिसीजंस भी लेने से पहले आपको ये जानना होगा कि डिसीजन हमारा माइंड लेते कैसे है, क्या है वो फैक्टर्स जो हमको ज़बरदस्ती फोर्स करते हैं लेकिन हमको पता ही नहीं चलता वो है हमारे अंदर में। अगर अपने डिसीजंस को ठीक करना है ज़िंदगी भर के लिए, छोटे छोटे और सारे बड़े डिसीजंस को, तो you should join our BDM। सबसे पावरफुल spiritual प्रोग्राम इस समय अगर ऑनलाइन कोई है तो that is Zenuga basic course. और वो इसलिए क्योंकि ये आपका अपना course है, इसमें मैं आपको पढ़ाता नहीं हूँ, मैं आपका Guru नहीं हूँ, आप अपने खुद के टीचर हैं। इसलिए you should join Zenuga basic course अगर आप बहुत सीरियसली अपने spiritual पाथ पे आगे बढ़ना चाहते हैं। अब तो आपको पता ही चल गया होगा अवेयरनेस की कितनी वैल्यू है। अगर नहीं पता चला है तो नाउ जो course है हमारा वो ज्वाइन करके आप सारी की सारी चीज़ें जान सकते हैं अवेयरनेस के ब्रह्मचर्य और पेरेंटिंग के ऊपर। अगर आपको गहराई से कुछ सीखना है तो you should join SPMT।